हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग पढ़ेंगे कंप्यूटर कंसेप्ट्स क्लास फाइव का और इसमें चैप्टर टू पढ़ना है वर्किंग विथ एम एस वर्ड। तो आइए शुरू करते हैं। Children, today we are going to you are going to learn how to make text more attractive. आज हम लोग सीखने जा रहे हैं बच्चों कि अपने टेक्स्ट को कैसे अट्रैक्टिव बनाना है, इसके बारे में हम लोग सीखेंगे आज। इंट्रोडक्शन इसका है। Formatting means changing the appearance of the text in a document. Formatting का मतलब ये होता है कि आपके डॉक्यूमेंट में जो भी टेक्स्ट है उसके अपीयरेंस को क्या करना, उसको चेंज करना। You can make you can make changes to your text by two ways. आप क्या कर सकते हैं, अपने टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं दो तरीके से। इसका कुछ दिया है हायरार्की, पहले वो देख लेते हैं। फॉर्मेटिंग में एक तो दिया है कैरेक्टर फॉर्मेटिंग, एक पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में आपका कैरेक्टर्स आएगा, वर्ड्स आएगा या सेलेक्टेड टेक्स्ट ये आएगा। और फॉर्मेटिंग, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में क्या आएगा, इंटायर पैराग्राफ आपका होगा। तो आप कोई भी उसमें अगर चेंजेस लाते हैं तो पूरे आपके पैराग्राफ पे क्या होगा, उसमें चेंजेज होगा। और कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में कुछ अगर आप लोग उसमें पार्टिकुलरली आप क्या क्या कर सकते हैं, आप आप चेंज कर सकते हैं किसी कैरेक्टर में आपको आपको अगर चेंजेस करना हो या उसका अपीयरेंस आपको चेंज करना हो तो किसी खास कैरेक्टर का, किसी खास वर्ड का या सेलेक्टेड टेक्स्ट का क्या कर सकते हैं आप, उसको उसका अपीयरेंस आप लोग चेंज कर सकते हैं। दो तरीका है कैरेक्टर फॉर्मेटिंग और पैराग्राफ फॉर्मेटिंग को करने का, इसका इसको चेंज करने का। कैरेक्टर फॉर्मेटिंग क्या है इसको देख लेते हैं। Character formatting means to make changes in characters, words and the selected text, and paragraph formatting means to make changes in the whole paragraph. मैंने बताया भी अभी कि कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में क्या होगा आपकी, आपका या तो आपको कैरेक्टर फॉर्मेटिंग में जो चेंज करना है तो आप चाहे तो अपने कैरेक्टर वाइज किसी खास कैरेक्टर को कर सकते हैं या किसी खास वर्ड को कर सकते हैं। चाहे हो सकता है कि कुछ वर्ड हो या कुछ लेटर्स हो तो उसको आप सेलेक्ट करना होगा, इसलिए बोला सेलेक्टेड टेक्स्ट। तो इन तीनों को क्या कर सकते हैं आप, उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं उसमें। एंड पैराग्राफ फॉर्मेटिंग क्या है, तो पैराग्राफ फॉर्मेटिंग ये है कि आप चाहे तो उस, अगर, अगर आप पूरे पैराग्राफ में चेंज करते हैं, इसका मतलब ये है कि अगर, अगर पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में जब चेंज करते हैं तो इसका मतलब है होल पैराग्राफ जो है ना उसमें चेंजेज आया जाएगा। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग क्या है, तो paragraph formatting can be done in two way, दो तरीके से हो सकता है। Using paragraph group in the home tab, home tab पे आप पैराग्राफ ग्रुप है उसमें जाकर। दूसरा है कि using paragraph group in the page layout tab, नहीं तो आप पैराग्राफ ग्रुप को आप पेज लेआउट टैब से जाके भी या होम टैब से भी जाके आप उसको में चेंजेस कर सकते हैं। कुछ फैक्ट फिगर दिया है, always select the text before applying and formatting style. सही बात है कि आप कुछ में अगर टेक्स्ट में आपको इफेक्ट अगर लाना हो, उसके अपीयरेंसेस में चेंजेस लाना हो, तो फर्स्ट आपको क्या करना होगा, उसको सेलेक्ट करना होगा, देन ये सारा क्या होगा, ये सारा इफेक्ट या मतलब वो चेंज हो पाएगा, ये सारा फॉर्मेटिंग स्टाइल ये अप्लाई हो पाएगा उस पर।
Do you know में दिया है by default in Word 2007 the line spacing is set to 1.15। ये जो वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यानी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 जो है ना, उसमें लाइन का जो स्पेसिंग जो दिया है ना, लाइन के नीचे जो स्पेस दिया है 1.15 उसका स्पेसिंग है। इसका यूनिट एम एम में होगा। है, आगे है paragraph alignment. Paragraph alignment means to set the text with the edge of the paragraph. Paragraph alignment में क्या करना है आपको, आपको टेक्स्ट को सेट करना है कि उस पैराग्राफ के एज से यानी किनारे से कितने पे उसको रखना है, तो सेट करने के लिए to set paragraph alignment select the paragraph, click on the required align button. पहले तो आपको सेलेक्ट करना है पैराग्राफ को, फिर आपको क्लिक करना है रिक्वायर्ड अलाइन बटन पे। There are four alignment options, आपको यहाँ पे चार अलाइनमेंट्स मिलेगा, एक तो लेफ्ट मिलेगा, एक राइट मिलेगा, एक कॉर्नर मिलेगा, सेंटर मिलेगा एंड जस्टिफाई मिलेगा। तो इसको तीनों को पढ़ते हैं। लेफ्ट के क्या करेगा आपका, align the text to the left margin, यानी कि जैसा सिंबल आप देख रहे हैं ना, वो आपका सारा टेक्स्ट क्या हो जाएगा, वो सारा टेक्स्ट आपका लेफ्ट साइड से वो स्टार्ट होगा और एंड जहाँ पे भी ख़त्म हो जाए वो, जैसा कि आइकन में देख रहे हैं उस तरह से आपका सारा टेक्स्ट अरेंज हो जाएगा आपका। सेकेंड है alignment the text between the left and right margin. Left and right margin यानी कि लेफ्ट से कुछ मार्जिन लेगा, राइट से मार्जिन लेगा, फिर उसमें क्या करेगा, ये आपका टेक्स्ट रहेगा। अगला है align the text to the right margin, फिर क्या होगा, ये राइट में चला जाएगा, इसको क्या हो जाएगा, राइट में चला जाएगा। और फिर अगला है align the text to the left as well as the right margin equally. अगर सबको अगर इक्वली करना हो तो हम लोग क्या कर सकते हैं, align the text to the, आप उसको कर सकते हैं, यानी कि लेफ्ट से उतना ही मार्जिन लेंगे जितना राइट से, यानी कि बिल्कुल इक्वल रखेगा। क्या करेगा, इक्वल रखेगा वो। इसके कुछ शॉर्टकट्स की हैं उसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का शॉर्टकट क्या है कि कंट्रोल प्लस बी आप प्रेस करते हैं तो बोल्ड करेगा, किसको, सेलेक्टेड टेक्स्ट को, ये ध्यान रखना है आपको। कंट्रोल आई करेगा तो अभी सेलेक्टेड होना चाहिए, सेलेक्ट होना चाहिए वो, ठीक। उसके बाद उसको इटैलिक्स कर देगा। कंट्रोल you सी क्या करेगा, उसके नीचे अंडरलाइन कर देना होगा। फिर इसको अगर हटाना होगा तो फिर से हम लोग कंट्रोल बी ही करेंगे, बोल्ड को हटाना होगा, इटैलिक को हटाना होगा तो फिर कंट्रोल आई ही करेंगे, फिर अंडरलाइन हटाना होगा तो कंट्रोल you ही करना होगा। Do you know में दिया है default text alignment in Word is left alignment. Default जो सेट रहता है अलाइनमेंट हमारे वर्ड में वो होता है लेफ्ट अलाइनमेंट, यानी कि आप लेफ्ट लेफ्ट से स्टार्ट करेंगे, एंड आपका कहीं भी हो, फिर आप नेक्स्ट पेज में जब जाएंगे तो फिर से आपका लेफ्ट साइड से ही वो, आ, वो क्या होगा, लिखना शुरू होगा आपका टेक्स्ट। ऐसा नहीं कि राइट साइड से हो जाएगा या सेंटर से हो जाएगा।
Line spacing, line spacing means to give space between the lines in the paragraph. जो आप, जो एक पैराग्राफ लिखते हैं और उस, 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 उसके बीच में बहुत सारे लाइंस होते हैं, उस लाइंस के बीच में कितना स्पेस होना चाहिए, इसको सेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, फर्स्ट में आपको सेलेक्ट द पैराग्राफ, पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा। सेकंड में click the line and paragraph spacing button in the paragraph group. फिर आपको line and paragraph spacing button क्या करना होगा, ये पैराग्राफ ग्रुप में होगा, वहाँ पे क्लिक करना होगा। फिर आपको रिक्वायर्ड जो भी आपको लाइन स्पेसिंग चाहिए होगा आप उसमें सेट कर सकते हैं। सारा इसका दिया हुआ है, नहीं सारा इसमें इसका साइज़ दिया है, जो भी आपको, आपको उसमें सेट करना होगा उस पर आप लोग आप क्लिक कर सकते हैं। फैक्ट फिगर में जो कि अलाइनमेंट की बात हम कर रहे थे अभी, तो उसका कुछ शॉर्टकट किया है। कंट्रोल प्लस ई अगर करते हैं तो ये क्या कर देगा, आपको सेंटर अलाइन कर देगा। कंट्रोल जे अगर आप करते हैं तो जस्टिफाई कर देगा। कंट्रोल एल कर देंगे तो लेफ्ट अलाइनमेंट, लेफ्ट अलाइन कर देगा। कंट्रोल are करेंगे तो राइट अलाइन कर देगा। आगे है border and shading. Border and shading can be done on paragraph और ए कंप्लीट पेज। ये बॉर्डर जो शेडिंग जो है ये कहाँ हो सकता है, आपके होल पैराग्राफ पे हो सकता है या कंप्लीट पेज पे भी हो सकता है। It, it makes the, it makes the look of the text attractive. जो क्या करेगा ना, आपके टेक्स्ट को अट्रैक्टिव बनाता है, ठीक है ना। इसके लिए क्या करना होगा आपको, select the text, select the paragraph actually. आपको फर्स्ट में क्या जितना भी आपको करना हो उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। Click the border button in the paragraph group. फिर क्या करेंगे आप, पैराग्राफ ग्रुप में जाएंगे और किस पे आप सेलेक्ट करेंगे, बॉर्डर बटन पे आप क्लिक करेंगे। थर्ड में select the required border option, और जो भी आपको बॉर्डर चाहिए आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। फोर्थ नंबर में हालांकि यहाँ पे दिया है, सबका पिक्चर दिया है, आप देख सकते हैं कहाँ पे कौन-कौन सा ये साइन है। वैसे आप, आपके पास कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, तो आप इसको एक बार पढ़ने के बाद इसको खुद से आप कीजिएगा। फोर नंबर क्या करना है, to give shade to the text, click the shading button in the paragraph group. और पैराग्राफ ग्रुप में ही शेडिंग बटन होता है, तो आपको शेड करना हो टेक्स्ट को तो आप वहाँ भी उस वहाँ क्लिक कर देंगे शेडिंग पे। आ, कलर बॉक्स अपीयर्स, यहाँ पे कलर बॉक्स यहाँ पे आपको खुल जाएगा। Select the colour for shading the text. अब जो भी आपको, आपको एक टेक्स्ट को शेडिंग करना होगा और जो भी आपको कलर चाहिए होगा आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको उन सबका मेथड भी दिया है, प्रोसेस भी दिया है कैसे करना है, और यहाँ पे आ, सबका पिक्चर दिया है कि आप देख सकें कि कैसे कैसे चेंजेज हो रहा है और कहाँ कहाँ आपको क्लिक भी करना है। आगे है indentation. Indentation is use to determine the distance of the paragraph from either the left और राइट मार्जिन। ये जो आइडेंटि-, आइडेंटिटेशन जो दे रहा है, आइडेंटेशन, ये आपको क्या करेगा डिटरमाइन करने के लिए कि ये पैराग्राफ में ये जो डिस्टेंस जो देना है, आइदर लेफ्ट से देना है या राइट मार्जिन करना है, तो ये डिसाइड आपको वहाँ वो डिटरमाइन करेगा। Within margin we can increase और decrease the indentation of the paragraph और अ ग्रुप ऑफ पैराग्राफ। ये, ये क्या कर सकते हैं आप, इसको इंक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज भी कर सकते हैं इस आइडेंटेशन पैराग्राफ को आप, या पूरे ग्रुप ऑफ पैराग्राफ को आप वहाँ से आप मार्जिन कर सकते हैं। तो use indentation, select the text and click on increase indent और decrease indent button in the paragraph group. ये पैराग्राफ ग्रुप के अंदर ही आपको मिलेगा। आपको पहले आपको सेलेक्ट कर लेना है टेक्स्ट को, फिर आपको पैराग्राफ ग्रुप में जाकर आपको इंक्रीज आइडेंट और डिक्रीज आइडेंट पे आप लोग क्लिक कर सकते हैं। Do you know में दिया है indent can be adjust for individual paragraph और ग्रुप ऑफ पैराग्राफ और the margin for the entire document. ये कह रहा है कि आइडेंट जो है ये एडजस्ट कर सकते हैं किसी खास इंडिविजुअल जो आपका पैराग्राफ होगा उस पर कर सकते हैं, आ ग्रुप ऑफ पैराग्राफ उस पर भी कर सकते हैं, चाहे जो मार्जिन जो दिया है आपका इंटायर को, आपका जो डॉक्यूमेंट है उस पर आप क्या कर सकते हैं, उसको भी आप पूरे होल पैराग्राफ को आप क्या कर सकते हैं, उसमें आपको आइडेंट उसको कर सकते हैं। आगे है bullets and numbering. Bullets and numbering are used to distinguish list of point from the rest of the text. Bullet numbering का यूज़ क्या होता है, तो ये पहचान करने के लिए, अंतर करने के लिए कि आपका जो, जो रेस्ट ऑफ जो टेक्स्ट है उसमें आपका लिस्टेड जो पॉइंट है उसको पहचान करने के लिए आप bullet and numbering, bullet and numbering का यूज़ करते हैं। Numbers are used when points have to be in a particular order. और ये नंबर्स जो, जो नंबर जो यूज़ कर सकते हैं जब पॉइंट करेंगे किसी भी एक पार्टिकुलर ऑर्डर में। जैसे इसमें बहुत सारे बुलेट्स ये रहते हैं, आगे दिया भी होगा इसमें। Bullets are used when points do not have to be in a particular order. Bullets are used जब बुलेट्स यूज होगा when point क्या होगा, point do not have be in a particular order. जब ये पार्टिकुलर ऑर्डर में नहीं रहता है तो उसमें बुलेट आपका क्या करेगा, यूज़ करेगा। To use bullets और number simply click, click on the bullets और numbering button in the paragraph group. और फिर से पैराग्राफ ग्रुप के अंदर ही मिलेगा बुलेट एंड नंबरिंग, आप उस पर जाके क्लिक करना है। If you want to add a specific bullet और a numbering style, click on arrow, arrow made next to the respective button. अगर आप चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफिक बुलेट और नंबरिंग स्टाइल देना से खुद से देना चाहते हैं तो आपको क्लिक करना है एक एरो, एरो मेड, एक एरो एक बनाया हुआ है उस, उस बटन के ठीक नेक्स्ट आप देख सकते हैं, और आप उस वहाँ पे एक एरो दिया होगा तो आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और चूज कर सकते हैं। There are many bullets and numbering options available which you can use it. बहुत सारा आपको नंबर और बुलेट्स वहाँ मिल जाएंगे, आपको जो आपको चाहिए होगा उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। आगे sorting. Sorting means to arrange the list in the increasing और डिक्रीजिंग ऑर्डर। सॉर्टिंग का मतलब ये होता है कि सॉर्ट करना, यानी कि उसको एक तरह से बोलते हैं ना कि एक सही एक अरेंजमेंट करना है। आप या तो डिसेंडिंग ऑर्डर से या असेंडिंग ऑर्डर से क्या कर सकते हैं, आप जितने सारे अपने आपका जो लिस्ट दिया हुआ है उसको आप क्या कर सकते हैं, आप उसको आप अरेंज कर सकते हैं। टू सॉर्ट अ लिस्ट आपको क्या करना होगा, फर्स्ट में select the list and click the sort button in the paragraph group. आपको जितने को आपको सॉर्ट करना है उतने पहले को उसको सेलेक्ट कर लेना है, फिर आप पैराग्राफ ग्रुप में जाएंगे और सॉर्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। और सॉर्ट टेक्स्ट बॉक्स अपीयर, जब ऐसा करते हैं तो आपका एक सॉर्ट टेक्स्ट बॉक्स क्या होगा, आपका एक खुल जाएगा। Choose any of this given options and click okay buttons, the list will be sorted. और कोई भी आपको जो ऑप्शन आपको जो दिया होगा उस ऑप्शन पे आप क्लिक करें जो आपको चाहिए होगा, आपका जो रिक्वायर्ड आइकन्स होगा उस जो इन्फॉर्मेशन होगा उस पर आप चूज करेंगे उसको, फिर आपको ओके पे क्लिक कर देंगे। आपका जो भी जो सेलेक्टेड जो आपका लिस्ट होगा वो सॉर्ट हो जाएगा। वो ड्यूनो में दिया है sorting means arranging a list of text paragraph और नंबर्स। कह रहा है कि सॉर्टिंग का मतलब है कि ये जो आपका टेक्स्ट पैराग्राफ और या नंबर है तो उसको क्या करना है, उसके लिस्ट को क्या करना है, उसको अरेंज करना है। तो ये था आपका सेकंड चैप्टर। आप इसको इसका उसको पढ़ेंगे और अभ्यास करेंगे, आपके पास कंप्यूटर होगा तो आप कोशिश करेंगे खुद से इसको करने का। मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, thank you.